देखो B-Pharma तो आपको करना नहीं चाहिए मेरे हिसाब से। अगर आप कंपेयर कर रहे हो B-Pharma और veterinary को, तो मैं आपको कोई प-, कुछ पॉइंट्स बताता हूँ जो कि आपको एक्चुअली प्रूव करेंगे कि आपको B-Pharma क्यों नहीं करना चाहिए। B-Pharma जो कोर्स है उसमें अभी अगर आप, अ, उसके आगे अगर एम फार्मा या फिर पी एच डी करने का नहीं सोच रहे तो इसमें आपको जो सैलरी मिलेगी वो बहुत ही कम होगी as compare to veterinary. Veterinary में जो आप लाइन देंगे उसके हिसाब से आपको सैलरी भी ठीक ठाक मिल जाएगी, बट B-Pharma की अगर अपन बात करें तो उसमें आपको पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार रुपये पर मंथ तक ही मिल सकता है। अगर आप कहीं अच्छी जगह जाते हैं तो भी आपको तीस हज़ार तक ही मिल सकता है। मतलब thirty thousand is the maximum salary जो कि एक स्टार्टिंग ग्रेजुएट को मिलती है B-Pharma में। आपको बताता हूँ कुछ कंपनीज़ के नाम जो कि एक्चुअली हायर करती है B-Pharma के ग्रेजुएट्स को। यहाँ पर अगर, अगर आप आई I am के थ्रू जाते हैं, एम बी ए करते हैं, तब जाके आपका पैकेज अच्छा हो सकता है, बट उसमें भी काफ़ी ज़्यादा कॉम्पिटिशन होता है। ये देखो, ये कुछ कंपनीज़ के नाम है, माइलन, हॉस्पायरा, डॉक्टर रेड्डी। ये जो आपकी जो कंपनीज़ है थ्री लैक्स तक देती है, बट आपको पता है कि B-Pharma जो ग्रेजुएट्स है उसमें अभी काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन है because colleges ही इतने सारे हो गए। आपको इसके अलावा बताना चाहता हूँ कि कुछ और भी जॉब्स होती है जैसे कि फार्माकोविजिलेंस। तो यहाँ पर जो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से fifteen to thirty thousand package होता है। क्लिनिकल डाटा मैनेजमेंट, और यहाँ पर बारह से बीस हज़ार का पैकेज। मेडिकल कोडिंग यहाँ पर भी पंद्रह से पच्चीस हज़ार का पैकेज होता है। आईसीडी मेडिकल कोडिंग यहाँ पर eight to twelve, twelve thousand का पैकेज होता है। मेडिकल राइटिंग एंड एस एस, तो इस तरीके का कुछ यहाँ पर स्कोप्स होते हैं B-Pharma के ग्रेजुएट्स के लिए। इसके अलावा आपको बता दूं कि यहाँ पर जो कंपैरिजन अगर हम करें सैलरी के, अ, मतलब बेसिस पर, तो जो एक टफ जॉब आप बोल सकते हैं B-Pharma का जो एक जो जॉब है काफ़ी टफ है और कॉम्पिटिटिव भी है। यहाँ पर आपको पता है कि रेस्पेक्ट जो है वो काफ़ी कम है एज़ कंपेयर टू veterinary. अगर आप बात करेंगे तो veterinary जो बनते हैं वो डॉक्टर बनते हैं और उसमें रेस्पेक्ट अगर आप देखेंगे तो कंपेयर टू B-Pharma काफ़ी अच्छी रिस्पेक्ट होती है। अगर आप देखेंगे जो सेकंड जॉब है तो ड्रग इंस्पेक्टर का जॉब निकलता है B-Pharma graduates के लिए। तो इसमें जो आपको पता है कि बहुत ही कम जॉब निकलता है, one in a one lakh get selected. आपको पता है कि इसमें जो काफ़ी कम सीट्स निकलती है और वो जो सीट्स निकलती है वो भी काफ़ी कम बार निकलती है, छः छः साल में एक एक बार निकलती है। Q and Q S C analytical department, यहाँ पर जो है आपको बहुत ही ज़्यादा, अ, मतलब काफ़ी, अ, यहाँ पर वर्क एनवायरनमेंट बहुत ही बेकार है। तो ये जो डिपार्टमेंट है यहाँ पर भी आपको काम इतना अच्छा नहीं मिलेगा अगर B-Pharma आप करते हैं तो। प्रोडक्शन में आप जा सकते हैं, यहाँ पर भी आपको बारह बारह घंटे काम करना पड़ सकता है। आठ से नौ हज़ार रुपये सैलरी आपको मिलती है। तो इस तरीके से आपको जो एक रियलिटी वाला सिनेरियो यहाँ पर आपको देखना चाहिए। अब मैं आपको ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि B-Pharma में सब कुछ ऐसा ही होता है, बट काफ़ी बार आपको रियलिटी जो है वो कोई बताता नहीं है और कोर्स आप कर लेते हैं उसके बाद आपके तीनों तीन चार साल पूरे वेस्ट हो जाते हैं। इसलिए मैं आपको पहले नेगेटिव पॉइंट बता रहा हूँ, इसके बाद हम पॉजिटिव पॉइंट भी डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर अगर आप गवर्नमेंट जॉब्स की बात करें, jobs are very less. Sorry to say that salary of pharmacist is very less. I am not talking about all the jobs, some pay good around thirty thousand per month.
तो जो अच्छी सैलरी है वो थर्टी थाउजेंड पर मंथ है। अगर आप veterinary की बात करेंगे तो सबसे लोएस्ट सैलरी जो है वो फोर्टी टू फिफ्टी थाउजेंड होती है। तो ये इतना आपको अगर कंपैरिजन समझ में आ रहा है कि veterinary की लोएस्ट सैलरी भी जो है veterinary में कम से कम आपको चालीस से पचास हज़ार रुपये मिलेंगे और फार्मा में आपको best to best thirty thousand rupees मिलेंगे स्टार्टिंग में। तो इसी से आपको समझ में आ जाना चाहिए कि आपको किस साइड आपका फ्यूचर बनाना चाहिए। तो ये जो एक मैंने एनालिसिस करा है B-Pharma को, और बिल्कुल आपको रिकमेंड करूँगा कि आप जो है बिल्कुल अपना टाइम वेस्ट ना करें, और अगर आपको एम फार्मा या फिर पीएचडी करनी है तभी इस सेक्टर में घुसे, और या फिर अगर आपको खुद की शॉप खोलनी है तभी आप इस सेक्टर में जा सकते हैं, और आपके पास ऑलरेडी कोई बिजनेस है या फिर आपको अब्रॉड सेटल होना है तब भी आप फार्मा चूज़ कर सकते हैं। अगर अगर आपको सिर्फ जॉब करनी है तो फिर ये अच्छा ऑप्शन नहीं है, बट बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है बिल्कुल। So as compare to veterinary ये बिल्कुल अच्छा ऑप्शन नहीं है अगर आपको जॉब करनी है तो। बट अगर आपको आ, कोई आपके दिमाग में कोई आइडिया है, आपको शॉप खोलनी है, फार्मासिस्ट बनना है, तो कुछ आप सोच सकते हैं इसके बारे में। Otherwise this is not a good course according to me, because इसमें काफ़ी ज़्यादा सेचुरेशन हो चुका हो चुका है ऑलरेडी। और अगर आप देखेंगे किसी भी फार्मा ग्रेजुएट से मिलेंगे तो आपको यही बोलेगा। तो thank you so much for watching the video, bye bye.